चलिए अब आज हम लोग यहाँ पर कलचुरी वंश का जो विजय अभियान है उसको यहाँ पर देखने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने जितने भी जो स्थापत्य कला है उसके बारे में बात किया था। कलचुरी वंश के द्वारा जितने भी जो मंदिर वगैरह निर्माण किए गए हैं, मंदिर महल, ये सब चीज़ों को देखा था। और ये दो टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो अभी जो विजय अभियान देखने वाले हैं और इससे पहले वाला जो टॉपिक है वो, तो इन दोनों को आप लोग अच्छे से करिएगा। देखिए बहुत विस्तार से यहाँ पर समझाते हुए आपको चलूँगा, ध्यान से सुनते हुए जाना है आपको। कलचुरी वंश के जितने भी जो शासक है उनका नाम मैंने यहाँ पर आपको बताया हुआ है। कलिंग राज, कमल राज, रत्नदेव, पृथ्वीदेव, जाजल देव, रत्नदेव, पृथ्वीदेव, जाजल देव, फिर जगत देव, फिर फिर रत्नदेव तृतीय, इस प्रकार से आते हैं। तो जितने भी शासक हैं उनका नाम आपको तो पहले एकदम रट्टा जुबान में होना चाहिए कि कौन कौन शासक कैसे कैसे कब कब आए हैं, है ना, सीक्वेंस आपको पता होना चाहिए। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर जो कलचुरी वंश के जो पहले शासक थे कलिंग राज, इनके द्वारा कौन सा विजय अभियान यहाँ पर किया गया या फिर कौन सा वहाँ पर साम्राज्य विस्तार किया गया, तो इसके द्वारा कोई भी ऐसा विशेष काम नहीं किया गया है, ठीक है। वो सिंपल आए, कुछ दिनों तक रहे, उसके बाद यहाँ पर कमल जो राज हैं वो शासक बन गए। तब कमल राज जब शासक कर रहे थे, मतलब शासन कर रहे थे, कमल राज जब शासक थे उस समय त्रिपुरी के शासक गांगेयदेव को उत्कल आक्रमण में इन्होंने सहायता किया था। इसका मतलब ये समझिए, देखो जब हम लोग छत्तीसगढ़ मतलब ये कलचुरी वंश जब हम शुरू किए हैं तो कलचुरी वंश की स्थापना हम हम लोग छत्तीसगढ़ में कैसे पढ़े हैं, कलचुरी वंश की स्थापना कैसे हुई है? ये मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में त्रिपुरी है, इसी त्रिपुरी वाले क्षेत्र में जो कलचुरी वंश है वो शासन कर रहे थे और उन्होंने फिर छत्तीसगढ़ में आक्रमण किया, है ना। हम लोग देखे हैं ना, शंकरगढ़ द्वितीय का आक्रमण हुआ, ये छत्तीसगढ़ में इस प्रकार से आक्रमण किए आकर के, और इस समय जिस समय आक्रमण किए उस समय बाण वंश का शासक पाली वाले क्षेत्र में था, तो उसी जो बाणवंशी शासक था पाली वाले क्षेत्र में, पाली में जो विक्रमादित्य है ना, बाणवंशी शासक विक्रमादित्य जो कि पाली में कोरबा वाला जो क्षेत्र है, कोरबा पाली, वहाँ पर शासन कर रहे थे, तो उसको पराजित किया। किसने पराजित किया? जो शंकरगढ़ द्वितीय है उन्होंने। फिर यहाँ पर कलचुरी वंश की स्थापना हुई, ये हम लोगों ने बहुत विस्तार से समझा हुआ है। फिर सौ साल बाद फिर से एक जो शासक है, मतलब कि जो कलिंग राज है, वो छत्तीसगढ़ आते हैं, मतलब हज़ार ईस्वी में छत्तीसगढ़ आकर के क्या करते हैं, छत्तीसगढ़ में ये कलचुरी वंश की स्थापना करके कलचुरी वंश में शासन करना शुरू कर देते हैं। तो ये जो कलिंग राज है उनके द्वारा तो विशेष ऐसा कोई काम नहीं किया गया था, लेकिन जो कमल राज हैं, इनके बाद जो कमल राज आते हैं उनके समय में क्या काम हुआ, तो देखो यही जो त्रिपुरी है, ये जो त्रिपुरी है, इसी त्रिपुरी में अभी भी जो कलचुरी वंश है वहाँ पर, ठीक है, कलचुरी वंश कहाँ पर भी है, त्रिपुरी में भी है, हमारे छत्तीसगढ़ में भी यहाँ पर कलचुरी वंश की स्थापना हो चुकी है। और तो त्रिपुरी में जो कलचुरी वंश के जो शासक थे उन शासकों के द्वारा उड़ीसा वाले क्षेत्र में, ठीक है, इधर उड़ीसा है, इस उड़ीसा वाले क्षेत्र में आक्रमण किया गया। उड़ीसा वाले क्षेत्र में क्या किया गया, आक्रमण किया गया। मतलब कि जो त्रिपुरी के जो कलचुरी हैं उन्होंने उड़ीसा पर इस प्रकार से आक्रमण किया है, ठीक है, यहाँ पर उड़ीसा है, तो इस उड़ीसा वाले क्षेत्र में जब इन्होंने आक्रमण किया तो इसी आक्रमण में सहायता किए थे ये जो कमल राज है वो, मतलब कि त्रिपुरी के जो शासक है उनकी सहायता करने के लिए आगे आते हैं और सैन्य सहायता करते हैं, है ना। जो त्रिपुरी के शासक हैं गांगेयदेव, कौन है त्रिपुरी के शासक? इस त्रिपुरी में कौन है शासक? ये गांगेयदेव है। तो इसी गांगेयदेव का आक्रमण होता है उत्कल वाले क्षेत्र में, उत्कल मतलब कि उड़ीसा वाले क्षेत्र में। तो इस गांगेयदेव ने यहाँ पर उत्कल वाले क्षेत्र में जब आक्रमण किया, मतलब इस उड़ीसा में जब इन्होंने आक्रमण किया, तो यहाँ पर हमारे छत्तीसगढ़ से ये जो कमल राज शासन कर रहे हैं रतनपुर वाले क्षेत्र में, सॉरी रतनपुर नहीं, जो तुम्माड़ वाले क्षेत्र में, ठीक है, तुम्माड़ भी इनकी राजधानी तो रत्नदेव लाते हैं। तो तुम्माड़ में जो यहाँ पर जो कमल राज शासन करते रहते हैं, वो जो कमल राज होते हैं वो सहायता करते हैं किसका? गांगेयदेव का, है ना, सैन्य सहायता करते हैं, अपना कुछ सैनिक देते हैं, स्वयं जाते हैं और वहाँ पर उत्कल वाले क्षेत्र को जीत करके वापस आते हैं। तो जब वापस आते हैं तो वापस आने के समय ये जो कमल राज है, इस कमल राज के साथ एक साहिल नाम का एक योद्धा उनके साथ में आता है। मतलब कि ये कमल राज क्या करते हैं, जब जाते हैं तो वहाँ पर जब युद्ध वगैरह लड़ते हैं तो उनको एक योद्धा ऐसा नजर आता है जो कि बहुत ही पराक्रमी था, उसका नाम था साहिल्य। तो ये जो साहिल्य नाम का एक योद्धा था जो कि बहुत पराक्रमी उनको लगा, किसको लगा? कमल राज को लगा। तो ये साहिल्य को अपने साथ में ले आते हैं। अब राजा महाराजा हैं ये, तो ये जो कमल राज क्या है, शासक है यहाँ का, तो स्वाभाविक सी बात है उनका तो बात मानना पड़ेगा। तो जो साहिल्य नाम का एक योद्धा होता है उसको अपने साथ में लेकर के आते हैं, ठीक है। और ये साहिल्य होता है फिर आगे बहुत सारी सैन्य मतलब कि बहुत सारा युद्ध वगैरह में बहुत इनका हेल्प करते हैं, ठीक है, कमल राज का बहुत सहायता करते हैं ये साहिल्य। तो साहिल्य क्या होता है, पराक्रमी एक योद्धा होता है जिनको अपने मतलब ये कमल राज अपने साथ में लेकर के आते हैं, ठीक है। जब उड़ीसा आक्रमण के लिए जब निकलते हैं ना, उड़ीसा आक्रमण के लिए जो गए रहते हैं वापस जब आते हैं तो साहिल नाम का योद्धा इनके साथ में आता है, ठीक है। तो त्रिपुरी के जो शासक थे गांगेयदेव, इनको उत्कल आक्रमण में सहायता करते हैं कौन? कमल राज, ठीक, इतना दिमाग में रखिएगा। चलिए अब इसके बाद देखिए रत्नदेव प्रथम, एक मिनट, ठीक, रत्नदेव प्रथम, ठीक है। कमल राज के बाद क्या आता है, रत्नदेव प्रथम आते हैं। तो रत्नदेव प्रथम के द्वारा क्या क्या काम किया गया, देखो तो रत्नदेव प्रथम के द्वारा क्या क्या काम किया जाता है, तो इन्होंने सोमवंशी शासक महाभवगुप्त महाभवगुप्त उद्योत केसरी, मैंने आपको समझाया हुआ था कि जो सोमवंश है, सोमवंश मतलब कि हम लोगों ने पहले पांडुवंश देखा था, जो हमारा छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ जैसे कि ये हमारा छत्तीसगढ़ है, इस छत्तीसगढ़ में ये जो सिरपुर वाला जो क्षेत्र है, सिरपुर वाले क्षेत्र में पांडुवंश का शासन था। अब पांडुवंश से फिर अलग अलग शाखाओं में बढ़ गया था। यहाँ पर जो ये वाला जो मैकल का सोमवंश है वो बन गया था, कांकेर वाले क्षेत्र में एक सोमवंश के इनका शासक शाखा चला गया था, एक यहाँ पर ये वाले क्षेत्र में कलिंग का सोमवंश बन गया था, मतलब कि उड़ीसा वाले क्षेत्र में एक सोमवंश उनका जो शाखा है वो बढ़ गया था। मतलब कि जो यहाँ पर जो पांडुवंश थे वही आगे चल करके मैंने आपको समझाया हुआ था कि सोमवंश बन गया है ना, पांडुवंश ही आगे चल के क्या बन गया था, सोमवंश बन गया था। तो ये जो सोमवंश यहाँ पर शासन कर रहे हैं, ठीक है, ये शासन कर रहे हैं, तो ये छत्तीसगढ़ के बहुत करीब हैं और बार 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 इनका जो प्रभाव है, और वैसे भी ये थोड़ा सा पराक्रमी टाइप के थे ये सोमवंश, इधर वाले जो सोमवंश है वो इधर वाले उतना पराक्रमी नहीं थे, ये बहुत कमजोर थे। इधर वाले जो सोमवंश है उनका बार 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 छत्तीसगढ़ के ये वाले क्षेत्र में इनका घुसपैठ बना रहता था, मतलब इस वाले क्षेत्र में ये हमेशा अपना साम्राज्य विस्तार, घुसपैठ नहीं बोलेंगे, साम्राज्य विस्तार के लिए लगे रहते थे। मतलब कि धीरे धीरे कोशिश ये करते थे कि हम इधर इधर इस प्रकार से साम्राज्य को थोड़ा थोड़ा विस्तार करते जाएं। और यहाँ पर तो अब कौन आ चुके हैं, छत्तीसगढ़ के जो पाली वाला क्षेत्र है, पाली वाले क्षेत्र में, मतलब कि पाली नहीं मतलब तुम्माड़ वाले क्षेत्र में, अब यहाँ पर जो रतन रत्नदेव प्रथम आते हैं तो ये तो रतनपुर में आते हैं, तो रतनपुर वाले क्षेत्र में यहाँ पर मतलब छत्तीसगढ़ में कौन आ चुके हैं, कलचुरी वंश आ चुके हैं। और यहाँ पर जो सोमवंश है, तो यही जो सोमवंश है, सोमवंश शासक जो उद्योत केसरी है, इस उद्योत केसरी को पराजित कर देते हैं रत्नदेव प्रथम, क्योंकि इनका हमेशा से क्या है, क्या हो रहा है कि ये सोमवंश शासक हमेशा छत्तीसगढ़ में इस प्रकार से इधर वाले क्षेत्र में साम्राज्य विस्तार में लगे हुए हैं, और यहाँ पर कलचुरी वंश जब आते हैं तो कलचुरी वंश कलचुरी वंश के जो रत्नदेव प्रथम है वो क्या कर देते हैं, इधर जो सोमवंश है उसको पराजित करके इधर खदेड़ देते हैं, ठीक, इधर उड़ीसा वाले क्षेत्र में भगा देते हैं उनको। तो सोमवंशी शासक उद्योत केसरी को, मतलब कि महाभवगुप्त महाभवगुप्त चतुर्थ उद्योत केसरी, ठीक, इसका पूरा नाम है, को पराजित कर कलिंग क्षेत्र को कलचुरी साम्राज्य में मिला लेते हैं। ठीक है, हम लोगों ने क्या समझा कि जो कलिंग वाला क्षेत्र है, मतलब कि उड़ीसा वाला जो क्षेत्र है, ठीक है, यहाँ पर जैसे कि हमारे छत्तीसगढ़ है, ये वाले क्षेत्र में से छत्तीसगढ़ है, अब यहाँ पर छत्तीसगढ़ के ये वाले क्षेत्र में कलचुरी वंश शासन कर रहे हैं, अब इस वाले क्षेत्र में जो ये जो सोमवंश है वो शासन कर रहे हैं, है ना, यहाँ पर सोमवंश शासन कर रहे हैं, यहाँ पर कलचुरी वंश शासन कर रहे हैं। तो ये जो कलचुरी वंश के एक शासक कौन, रत्नदेव प्रथम। तो रत्नदेव प्रथम क्या करते हैं, इस सोमवंशी जो शासक हैं उद्योत केसरी, ठीक है, सोमवंशी जो शासक हैं उद्योत केसरी पर आक्रमण करते हैं, और आक्रमण करके ये जो कलचुरी वाले क्षेत्र है इसको भी क्या कर लेते हैं, हमारे छत्तीसगढ़ में इस प्रकार से शामिल कर लेते हैं। ठीक है, कलिंग वाले क्षेत्र को क्या कर लेते हैं, छत्तीसगढ़ में शामिल कर लेते हैं, और ये जो उद्योत केसरी है, मतलब कि सोमवंश है, इधर ये लोग खिसक जाते हैं, ठीक है, और आगे इधर खिसक जाते हैं, मतलब कि उड़ीसा वाले क्षेत्र में थोड़ा और उधर उनको खदेड़ दिया जाता है, उनको भगा दिया जाता है, ऐसा टाइप का है। ठीक है, तो ऐसा कुछ हम लोगों ने इसको समझा। ठीक है, तो ये जो रत्नदेव प्रथम, इनके द्वारा क्या काम किया गया कि इन्होंने जो सोमवंश शासक है उद्योत केसरी, महाभवगुप्त उद्योत केसरी, इसको क्या किया, कलिंग वाले क्षेत्र में, मतलब कलिंग वाले क्षेत्र को अपने साम्राज्य में मिलाया और उसको उधर खदेड़ दिया। चलो, तो ये रत्नदेव प्रथम का काम हो गया। अब आते हैं पृथ्वीदेव प्रथम। तो पृथ्वीदेव प्रथम क्या करते हैं, छिंदक नागवंशी शासक सोमेश्वर देव को पराजित कर देते हैं। अब देखो यहाँ पर हम छिंदक नागवंश आगे पढ़ेंगे, फिलहाल अभी छिंदक नागवंश मतलब कि बस्तर वाले क्षेत्र में शासन करते हैं। ये छत्तीसगढ़ के जो बस्तर वाले क्षेत्र है ना, ये वाला क्षेत्र, इधर एक शासक आ जाते हैं छिंदक नागवंशी। पहले हम लोग नल वंश देखा था, लगभग ग्यारहवीं बारहवीं सदी तक के, है ना, ग्यारह से बारहवीं सदी के आसपास तक के नल वंश शासन करते हैं। अब उसके बाद लगभग तेरह मतलब कि तेरहवीं सदी के आसपास, है ना, तेरह सौ आगे हम लोग देखेंगे तेरह सौ कितना है उसको, तो छिंदक नागवंश शासन करना शुरू कर देते हैं। मतलब ये वाले क्षेत्र में, ये दक्षिण वाला जो क्षेत्र है इसमें कौन शासन करते रहते हैं, छिंदक नागवंश। ठीक है, छिंदक नागवंश ये वाले क्षेत्र में, मतलब कि बस्तर वाले क्षेत्र में। ठीक है, जैसे कि हम यहाँ पर छत्तीसगढ़ अगर मैं कुछ ऐसा बनाऊँ तो इस छत्तीसगढ़ में यहाँ पर कलचुरी वंश शासन कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर कौन शासन कर रहे हैं, कलचुरी वंश शासन करते हैं। लेकिन ये वाले क्षेत्र में, बस्तर वाले क्षेत्र में छिंदक नागवंश शासन करते हैं। ठीक है, यहाँ पर छिंदक नागवंश शासन करेंगे, ऐसे छिंदक नागवंश, और यहाँ पर कलचुरी वंश शासन कर रहे हैं। तो ये जो छिंदक नागवंश शासन यहाँ पर कर रहे हैं, छिंदक नागवंश शासक कौन है, सोमेश्वर देव प्रथम। ठीक है, बस्तर वाले क्षेत्र में यहाँ पर हम लोग देखते हैं, ये बारसूर के आसपास में यहाँ पर ऐसे जो छिंदक नागवंश शासक है ये सोमेश्वर देव प्रथम। सोमेश्वर देव प्रथम के ऊपर आक्रमण करते हैं। इधर से कौन आक्रमण करते हैं, पृथ्वीदेव प्रथम, है ना, सोमेश्वर देव के ऊपर आक्रमण करते हैं इस प्रकार से। अच्छा एक मिनट, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, इसको उल्टा करिएगा, है ना। छिंदक नागवंश शासक सोमेश्वर देव से पराजित, ये आक्रमण करते हैं। देखो ये जो सोमेश्वर देव है ये पहले आक्रमण करते हैं, बाद में फिर इस पे आक्रमण होगा। ठीक है, यहाँ पर सोमेश्वर देव पे बाद में आक्रमण होगा, ये जाजल देव प्रथम आक्रमण करते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या समझा कि जो छिंदक नागवंशी शासक हैं नीचे में बस्तर वाले क्षेत्र में, ये छिंदक नागवंशी शासक आक्रमण कर देते हैं किसके ऊपर, इसके ऊपर, किसके ऊपर, पृथ्वीदेव प्रथम के ऊपर। तो पृथ्वीदेव प्रथम के ऊपर ये जो छिंदक नागवंशी शासक है बस्तर वाले क्षेत्र में, ये आक्रमण कर देते हैं यहाँ पे इस प्रकार से। ठीक, पृथ्वीदेव प्रथम के ऊपर आक्रमण करते हैं और आक्रमण करके पराजित कर देते हैं। मतलब कि कौन हार जाते हैं, पृथ्वीदेव प्रथम हार जाते हैं। ठीक है, ध्यान में रखिए इसको, पृथ्वीदेव प्रथम क्या हो जाते हैं, पराजित हो जाते हैं, ये पराजित हो गए। ठीक है, ये पराजित हो जाते हैं। और कौन जीत गए, सोमेश्वर देव प्रथम जीत जाते हैं। मतलब कि छिंदक नागवंश शासक सोमेश्वर देव ने इस पृथ्वीदेव प्रथम को पराजित कर दिया। अब जब पृथ्वीदेव प्रथम के पुत्र होते हैं जाजल देव प्रथम, जाजल देव प्रथम जो उसका पुत्र है ये बहुत पराक्रमी होता है। ये इतना पराक्रमी होता है कि देखिएगा आगे मैं बताऊंगा, यहाँ पर बहुत सारे क्षेत्र में आक्रमण करते हैं, बहुत सारे लोगों को पराजित कर देते हैं। ठीक, ऐसा टाइप होता है। तो जो जाजल देव प्रथम होता है ये अपने पिता के अपमान का बदला लेने के लिए इस सोमेश्वर देव पर आक्रमण करेगा, है ना, स्वाभाविक सी बात है, करेगा ही। तो ये अपने पिता के अपमान का बदला लेते हैं। इसका पिता कौन है, पृथ्वीदेव प्रथम है। तो ये अपने पिता के अपमान का बदला लेने के लिए पृथ्वी जो सोमेश्वर देव प्रथम है इसके ऊपर आक्रमण करेगा। ठीक है, मतलब यहाँ पर अब जो सिनेरियो यहाँ पे जो हो रहा था वो उल्टा हो जाएगा। मतलब यहाँ पर अब कौन आ जाएगा, जाजल देव प्रथम आ जाएगा। ठीक है, जाजल देव प्रथम आ जाएगा और वो आक्रमण करेगा इसके ऊपर, है ना, वो आक्रमण करेगा किसके ऊपर, इसके ऊपर, सोमेश्वर देव के ऊपर।
ये ऐसे, ठीक है, जो जाजल देव है, जाजल देव वो सोमेश्वर देव के ऊपर आक्रमण करता है ऐसे, और आक्रमण करके उसको पराजित कर देता है। देखिएगा आगे यहाँ पर कहीं पर लिखा भी होगा, देखो तो सोमेश्वर देव को पराजित कर देता है। कौन पराजित करता है? जाजल देव प्रथम। जाजल देव पराजित कर देता है किसको? सोमेश्वर देव को। अब पराजित करने के बाद उसको पूरे परिवार, उसको पूरे पूरे परिवार समेत उसको बंदी बना लेता है। मतलब कि सोमेश्वर देव को उसके पूरे परिवार समेत बंदी बना करके ले आता है। ठीक है, किसने बंदी बना लिया? जाजल देव प्रथम ने बंदी बना लिया। देखो इतना पराक्रमी है। तो जाजल देव इतना पराक्रमी होता है कि वह क्या करता है, जो सोमेश्वर देव होता है उसको पराजित करता है। पराजित करने के बाद उसको पूरे परिवार समेत क्या कर लेता है, बंदी बना करके अपने अपने साथ ले आता है। लेकिन ये जो सोमेश्वर देव की जो माता होती हैं, उनकी माता का नाम था गुंड महादेवी। ठीक है, तो गुंड महादेवी जो उनकी माता रहती हैं, किनकी माता होती हैं? सोमेश्वर देव की माता होती हैं। तो सोमेश्वर देव की जो माता है गुंड महादेवी, वो बहुत अनुरोध करती है, बहुत उनके चरणों में मतलब गिर जाती हैं, अनुरोध करती है। तो अनुराध अनुरोध करने की वजह से यहाँ पर जो जाजल देव हैं वो पिघल जाते हैं और उनको छोड़ देते हैं। ठीक है, तो गुंड महादेवी जो है, माता गुंड महादेवी के अनुरोध करने पर जाजल देव को पुनः छोड़ दिया जाता है। ठीक है, चलो तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या समझा, सिंपल सा चीज़ है। ठीक है, बहुत आसान है और बहुत इंटरेस्टिंग भी है कि सबसे पहले हम लोगों ने क्या समझा, सबसे पहले हम लोगों ने ये समझा कि ये जो पृथ्वीदेव प्रथम है, ये जब शासन करते रहते हैं बस्तर वाले, सॉरी छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में, यहाँ पर है ना, रतनपुर में जब शासन करते रहते हैं, और इधर कौन शासन कर रहे हैं, इधर कौन शासन कर रहे हैं, छिंदक नागवंशी शासक सोमेश्वर देव शासन कर रहे हैं। ठीक है, इसको थोड़ा बड़ा बनाओ, एक बार फिर से समझा रहा हूँ अगर किसी को समझ नहीं आया होगा तो। इधर कलचुरी वंश शासन कर रहे हैं। ठीक है, तो पृथ्वीदेव यहाँ पर शासन कर रहे हैं, यहाँ पृथ्वीदेव शासन कर रहे हैं, यहाँ पर सोमेश्वर देव शासन कर रहे हैं। तो इस सोमेश्वर देव का आक्रमण होता है पृथ्वीदेव के ऊपर, आक्रमण होगा, पृथ्वीदेव पराजित हो जाते हैं। ये जब पराजित हो जाते हैं, इसी का बदला लेने के लिए फिर इसका पुत्र जो होगा, मतलब पृथ्वीदेव का जो पुत्र आएगा, पुत्र कौन आएगा, जाजल देव आएगा। ठीक है, तो पुत्र यहाँ पर जाजल देव आ जाएगा। तो जाजल देव अब आक्रमण कर देंगे किसके ऊपर, सोमेश्वर देव के ऊपर। ठीक है, तो यहाँ पर जाजल देव आ जाएगा और जाजल देव आक्रमण करेंगे किसके ऊपर, सोमेश्वर देव के ऊपर आक्रमण करेंगे और सोमेश्वर देव को पराजित करेंगे और पराजित करके उसके पूरे परिवार को बंदी बना लेंगे। और उनकी जो माता होती है, सोमेश्वर देव की जो माता होती है गुंड महादेवी, उनके आग्रह करने पर जाजल देव क्या करते हैं, इनको छोड़ देते हैं। किनको छोड़ देते हैं, सोमेश्वर देव और उनके पूरे परिवार को छोड़ देते हैं। ठीक है, तो ऐसा कुछ यहाँ पर ये कहानी है, इसको याद रखेंगे। ठीक है, तो ये पृथ्वीदेव और जाजल देव की के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये एग्जाम में बहुत बार ये पूछे जाते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ना, ध्यान में रखेंगे इसको। चलिए अब इसके बाद देखिए आगे क्या होता है। मैंने पहले ही बताया कि जाजल देव क्या होता है, बहुत पराक्रमी होते हैं। तो जाजल देव बहुत पराक्रमी है तो और कुछ ना कुछ काम तो करेंगे ये। तो देखो, तो ये जो जाजल देव हैं, इस जाजल देव के एक सेनापति सेनापति होते हैं जगतपाल, ठीक है, जगपाल बोलते हैं या फिर इसको जगतपाल के नाम से भी जाना जाता है। तो सेनापति जो जगतपाल है या फिर सेनापति जो जगतपाल है, इसकी सहायता से जाजल देव क्या करते हैं, उड़ीसा के साइड मतलब उड़ीसा में आक्रमण कर देते हैं। मतलब हमारा छत्तीसगढ़ है तो छत्तीसगढ़ इस प्रकार से है, इधर उड़ीसा है, तो उड़ीसा वाले क्षेत्र में क्या कर देते हैं, आक्रमण कर देते हैं ऐसे, ठीक है। तो जो जगतपाल है इसकी सहायता से, मतलब कि जाजल देव क्या करते हैं, अपने सेनापति जगतपाल की सहायता से उड़ीसा वाले क्षेत्र, मतलब कि उड़ीसा को पहले सुवर्णपुर बोला जाता था, सुवर्णपुर से इस वाले क्षेत्र को, मतलब अलग अलग क्षेत्र है उड़ीसा का ही छोटा छोटा जो क्षेत्र है, जैसे कि जैसे कि देखोगे कलिंग है, सुवर्णपुर है, ऐसे टाइप का, तो अलग अलग क्षेत्र का छोटा छोटा नाम है। तो जो सुवर्णपुर वाला जो क्षेत्र है, इस सुवर्णपुर वाले क्षेत्र में आक्रमण कर देते हैं कौन, ये जगतपाल। किसके साथ, जाजल देव के साथ। मतलब जाजल देव सेनापति अपने जगतपाल के साथ मिलकर क्या कर देते क्या कर देते हैं, सुवर्णपुर जो मतलब उड़ीसा वाले क्षेत्र में आक्रमण कर देते हैं। और यहाँ के जो शासक थे भुजबल, ठीक है, यहाँ पर मतलब कि सुवर्णपुर वाले क्षेत्र में जो शासक थे भुजबल नाम का, उसको पराजित कर देते हैं, ठीक है। तो देखो, तो इसका दूसरा विजय अभियान हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। पहला विजय अभियान हम लोगों ने क्या देखा था कि इन्होंने बस्तर वाले क्षेत्र में जाकर के सोमेश्वर देव को पराजित किया था। दूसरा विजय अभियान हम लोगों ने क्या देखा कि इन्होंने उड़ीसा वाले क्षेत्र में जाकर के भुजबल को पराजित कर दिया। तो दो लोगों को पराजित किया किसने, जाजल देव ने। अब अगला आक्रमण क्या करते हैं, उड़ीसा के गंग शासकों पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। तो उड़ीसा वाले क्षेत्र में एक और शासक होते हैं गंग शासक, ठीक है, गंगवंशी शासक होता है। तो गंगवंशी जो शासक होते हैं उन पर भी वो क्या कर लेते हैं, विजय प्राप्त कर लेते हैं। तो हमारे छत्तीसगढ़ से यहाँ पर जो जाजल देव हैं उनके बारे में तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखेंगे। रहने को तो और भी हैं, छोटा मोटा और भी बहुत सारे आक्रमण करते हैं ये, लेकिन ये तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वाले क्षेत्र में कलचुरी वंश, तो एक तो आक्रमण करते हैं इस प्रकार से और एक इस प्रकार से। तो एक तो यहाँ पर गंगवंशी जो शासक हैं उनको आक्रमण, उनको ऊपर आक्रमण करके उसको पराजित कर देते हैं। और एक तो यहाँ पर भुजबल जो होता है, मतलब यहाँ पर जो सुवर्णपुर वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर भुजबल होता है, उस भुजबल पर आक्रमण करके मतलब कि पराजित कर देता है। तो उड़ीसा वाले क्षेत्र में इनका दो अभियान, एक बस्तर वाले क्षेत्र में एक अभियान, यहाँ पर जो शासक थे कौन, सोमेश्वर देव प्रथम, है ना, सोमेश्वर देव। तो ये सोमेश्वर देव जो छिंदक नागवंश के शासक होते हैं, इस छिंदक नागवंश के शासक सोमेश्वर देव को पराजित कर देते हैं। तो यहाँ पर जाजल देव के बारे में हम लोगों ने तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लिया कि एक तो इन्होंने गंगवंश शासक को पराजित करते हैं, भुजबल को पराजित करते हैं और सोमेश्वर देव प्रथम को पराजित करते हैं। इस प्रकार से तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट ठीक ध्यान में रखेंगे। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और, इस वाले क्षेत्र में जो त्रिपुरी होता है, है ना, मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में क्या है, त्रिपुरी है। तो त्रिपुरी में अभी भी जो कलचुरी वंश के जो एक शाखा है वो यहाँ पर शासन कर रहा है। कलचुरी ये वाला जो शाखा है ना, ये लह, ये बड़ा शाखा होता है। और छत्तीसगढ़ में यहाँ पर जो छोटा वाला शाखा आया हुआ है, मतलब कि छत्तीसगढ़ में जो यहाँ पर कलचुरी वंश शासन कर रहे हैं ना, ये लहुरी शाखा उसको बोलते हैं। छत्तीसगढ़ में जो शाखा है उसको लहुरी बोलते हैं। लहुरी मतलब छोटा होता है। तो छत्तीसगढ़ में छोटा वाला शाखा स्थापित है, जबकि ये जो त्रिपुरी वाले क्षेत्र में वहाँ पर बड़ा वाला शाखा है, ठीक है। यहाँ पर कलचुरी सॉरी जो कलचुरी वंश के उसको पुराना शाखा मतलब शाखा स्थापित हुआ है वहाँ पर। अच्छा एक चीज़ और याद रखेंगे, कलचुरी वंश को ही हैहय वंश भी कहते हैं, ठीक है।
है है वंश भी कहा जाता है। मैंने शुरुआत में इसको बताना चाहिए था लेकिन मैं नहीं बता पाया था, तो इसको याद रखेंगे। कलचुरी वंश को ही क्या बोलते हैं, है है वंश के नाम से ही जाना जाता है। चलिए, तो यहाँ पर हम लोगों ने देखो, अब क्या मैं बताने वाला था आपको कि इधर जो त्रिपुरी वाले क्षेत्र है, त्रिपुरी वाले क्षेत्र में क्या है, कलचुरी वंश का जो एक शाखा है यहाँ पर भी शासन कर रहा है, छोटा वाला शाखा हमारे छत्तीसगढ़ में आकर के शासन कर रहा है, लहुरी शाखा। और छोटे वाले शाखा में अभी कौन शासक शासन कर रहे हैं, जाजल देव शासन कर रहे हैं, ठीक है, जाजल देव शासन कर रहे हैं। तो ये जाजल देव क्या कर लेते हैं, देखो जाजल देव क्या कर लेते हैं कि अपने आप को, मतलब कि जो छत्तीसगढ़ में यहाँ पर जो कलचुरी वंश है, इस कलचुरी वंश को त्रिपुरी वाले जो कलचुरी वंश है उससे स्वतंत्र घोषित कर देते हैं। मतलब कि अपने आप को क्या कर देते हैं, ये मैं स्वतंत्र हूँ, मैं स्वतंत्र शासन करूंगा, मैं त्रिपुरी के अधीन रहकर शासन नहीं करूंगा। मतलब क्या होता क्या था कि ये दोनों इस प्रकार से आपस में एक दूसरे के साथ पहले जुड़े हुए थे। मतलब कि ये जो कलचुरी वंश हमारे छत्तीसगढ़ में स्थापित हुआ है, रतनपुर में जो स्थापित हुआ है, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो त्रिपुरी है इसके अधीन काम कर रहे हैं, ठीक है, त्रिपुरी के ही अधीन क्या कर रहे हैं, ये छत्तीसगढ़ वाले जो कलचुरी वंश है वो शासन कर रहे हैं। लेकिन जब ये जाजल देव आते हैं तो यह त्रिपुरी की अधीनता को अस्वीकार कर देते हैं, ठीक है, त्रिपुरी के जो कलचुरी वंश है उसकी अधीनता को अस्वीकार करके स्वयं का एक सोने का सिक्का जारी कर देते हैं, ठीक है। पहले चलता था ये त्रिपुरी का जो सोना सिक्का होता था ना, सोने का सिक्का या फिर जो भी सिक्का होता था वो प्रचलित था यहाँ पर भी छत्तीसगढ़ में, ठीक है। जैसे कि हमारे भारत में अगर रुपया चल रहा है तो हमारे छत्तीसगढ़ में भी रुपया चलेगा ना, इसी प्रकार से। तो यहाँ पर त्रिपुरी वाले क्षेत्र में जब जो भी सिक्का चलता था, जो भी यहाँ पर नियम धर्म जो भी प्रचलित था, वो सब छत्तीसगढ़ में यहाँ पर अप्लाई होता था। मतलब कि रतनपुर वाले क्षेत्र में, रतनपुर के जो कलचुरी हैं वहाँ पर अप्लाई होता था। लेकिन जाजल देव क्या कर देते हैं, अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर देते हैं कि मैं स्वतंत्र रूप से शासन करूंगा, मैं किसी के अधीन नहीं हूँ, ऐसे बोल करके वो स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर देता है और स्वयं का एक सोने का सिक्का जारी कर देते हैं। कौन शासन, कौन जारी कर देते हैं, जाजल देव प्रथम जारी कर देते हैं। देखो इतना पराक्रमी था ये जाजल देव प्रथम, ठीक है, जाजल देव बहुत पराक्रमी था, तीन तीन क्षेत्र में आक्रमण किए हैं, ठीक है। देखो तीन तीन जो बड़े बड़े क्षेत्र है वो तीनों क्षेत्र में आक्रमण किए हैं। इसके अलावा जो त्रिपुरी की अधीनता को अस्वीकार कर देते हैं जाजल देव प्रथम, ठीक है। तो ये सब चीज़ यहाँ पर होता है। अब देखो त्रिपुरी की अधीनता को ये तो अस्वीकार कर दिए थे, लेकिन जब इसका पुत्र यहाँ पर शासन करने शुरू कर देता है, मतलब कि जाजल देव की जब मृत्यु होती है यहाँ पर, जब इसका पुत्र यहाँ पर शासन करना शुरू कर देगा, तो जब पुत्र शासन करना शुरू कर देता है, मतलब कि रत्नदेव द्वितीय जब शासन करना शुरू कर देता है, तब यहाँ पर देखो जाजल देव क्या था, जाजल देव बहुत पराक्रमी था, लेकिन यहाँ पर रत्नदेव द्वितीय जो है वो जरूरी नहीं कि वो पराक्रमी हो। तो जब रत्न जब जाजल देव शासन करते रहते हैं उस समय तो त्रिपुरी से कोई भी आक्रमण नहीं होता है छत्तीसगढ़ के ऊपर, ठीक है, त्रिपुरी से कोई भी आक्रमण छत्तीसगढ़ में नहीं होता है, क्योंकि जाजल देव बहुत पराक्रमी है, तो इनकी हिम्मत नहीं होती त्रिपुरी वाले क्षेत्र में जो भी राजा महाराजा हैं, कलचुरी वंश है, उनकी उतना हिम्मत नहीं रहता है कि वो लोग क्या करें, छत्तीसगढ़ में यहाँ पर आक्रमण करें।
है ना, ये इतना पराक्रमी मतलब पराक्रम नहीं होते कि वो लोग छत्तीसगढ़ में आक्रमण करके छत्तीसगढ़ के जो जाजल देव हैं, मतलब कि यहाँ पर जो कलचुरी वंश के जो जाजल देव हैं रतनपुर में, उसको पराजित करें, इतना इनके पास हिम्मत नहीं रहता है, आ, आ, मतलब इतना ये बलशाली नहीं रहते हैं। लेकिन जब यहाँ पर रत्नदेव द्वितीय जब आते हैं, ठीक है, मतलब यहाँ पर जब रत्नदेव द्वितीय जब शासन करना शुरू करेंगे तो ये जो त्रिपुरी वाले क्षेत्र से जो कलचुरी हैं ये आक्रमण करना शुरू कर देंगे, ठीक है। त्रिपुरी के जो कलचुरी होते हैं, त्रिपुरी के एक शासक होते हैं, क्या नाम है इसका, गयाकर्ण। तो त्रिपुरी के शासक एक गयाकर्ण होता है, त्रिपुरी के जो कलचुरी वंश के जो शासक गयाकर्ण हैं उनका आक्रमण हो जाता है रत्नदेव द्वितीय के ऊपर, ठीक है। तो देखो पिता जब तक है तब तक आक्रमण नहीं किए, लेकिन जैसे यहाँ पर पुत्र शासन करना शुरू किए हैं तो इसको कमजोर पा करके क्या कर रहे हैं, ये त्रिपुरी के जो शासक हैं गयाकर्ण, इनका आक्रमण शुरू हो जा रहा है, ठीक है, ये आक्रमण करना शुरू कर दिए। तो त्रिपुरी के शासक गयाकर्ण किसके ऊपर आक्रमण कर देते हैं, रत्नदेव द्वितीय के ऊपर आक्रमण कर देते हैं, ठीक है, याद रखेंगे इस चीज़ को। चलिए अब दूसरा चीज़ और क्या होता है, इसी के समय में, इसी के समय में और क्या होता है, मतलब कि जब रत्नदेव द्वितीय शासन करते रहते हैं छत्तीसगढ़, ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में यहाँ पर रत्नदेव द्वितीय शासन कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर रत्नदेव द्वितीय शासन कर रहे हैं। तो इसी के समय में उड़ीसा के एक गंगवंशी शासक हैं, ठीक है, उड़ीसा के जो गंगवंशी, देखो हम लोगों ने क्या देखा था कि यहाँ पर हम लोग क्या देखे थे, उड़ीसा के जो गंगवंशी शासक यहाँ पर जो थे जाजल देव ने उनको पराजित किया था। उड़ीसा के जो गंगवंशी शासक था उनके ऊपर आक्रमण किया था जाजल देव ने। तो गंगवंशी जो शासक है वो लोग भी अब क्या करेंगे, बदला लेने की कोशिश करेंगे। जैसे यहाँ पर त्रिपुरी में बदला लिया ना, त्रिपुरी के शासक गयाकर्ण ने बदला लिया, इसके ऊपर ऐसे आक्रमण करके, वैसे ही इधर से ये जो गंगवंशी जो शासक होते हैं, गंगवंशी जो शासक होते हैं अनंत वर्मन चोडगंग, ठीक है, जो गंगवंशी शासक होते हैं, ठीक है, ये वाले गंगवंशी शासक उड़ीसा के, ये भी आक्रमण कर देंगे, ठीक है। तो इधर से गंगवंशी शासक आक्रमण कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोगों ने क्या देखा, गयाकर्ण शासन मतलब गयाकर्ण आक्रमण कर रहे हैं। ये त्रिपुरी से गयाकर्ण का आक्रमण हम लोगों ने देखा रत्नदेव द्वितीय के ऊपर, और यहाँ पर जो गंगवंशी शासक हैं, है ना, गंगवंशी शासक अनंतवर्मन चोडगंग, ठीक है, यहाँ पर अनंतवर्मन चोडगंग इसका आक्रमण होता है। तो यहाँ पर जो गंगवंशी शासक हैं अनंतवर्मन चोडगंग, इसका आक्रमण होता है। तो देखो यहाँ पर जो रत्नदेव द्वितीय हैं ये थोड़े से क्या है, कमजोर हैं, जाजल देव टाइप के क्या है, पराक्रमी नहीं है, तो इसके ऊपर साइड साइड से सभी आक्रमण कर रहे हैं। त्रिपुरी के शासक गयाकर्ण का आक्रमण हो गया, उड़ीसा के जो गंगवंशी शासक है चोड़गंग, ठीक है, अनंतवर्मन चोड़गंग, इसका आक्रमण हो गया। इसके अलावा बंगाल के गोंड राजाओं का भी आक्रमण होता है, ठीक है। इधर बंगाल है, तो इस बंगाल से जो गोंड राजा होते हैं, बंगाल वाले क्षेत्र में गोंड राजा जो शासक करते रहते हैं, उनका भी आक्रमण होता है इसे छत्तीसगढ़ में। तो तीनों साइड से आक्रमण होता है, लेकिन जो गोंड राजा होता है उनको पराजित कर देते हैं, ठीक है। ये जो गंग वंश शासक होता है इसको भी पराजित कर देते हैं, और ये जो गयाकर्ण होता है उसका भी आक्रमण को पराजित कर देते हैं। मतलब कि तीनों साइड से आक्रमण हुआ, लेकिन सभी को क्या कर दिया, पराजित कर दिया, ठीक है। ये भी हार गया, ये भी हार गया और ये भी हार गया। छत्तीसगढ़ में जो रत्नदेव द्वितीय जो शासन कर रहे हैं, रत्नदेव द्वितीय मतलब कि रतनपुर में जो रत्नदेव द्वितीय हैं वो तीनों को पराजित कर देते हैं, तीनों साइड से आक्रमण हो रहा है, ठीक है, ये तीनों को पराजित कर देते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो खिजिंग होता है, मतलब उड़ीसा में खिजिंग वाला क्षेत्र है, इस प्रकार से उड़ीसा वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर खिजिंग वाला क्षेत्र है। तो खिजिंग, खिजिंग में एक हरओहू नाम का एक मतलब राजा होता है, हरओहू नाम का एक राजा होता है, उसको ये मृत्यु लोक पहुंचा देता है, मतलब कि मार देता है पूरा उड़ीसा वाले क्षेत्र में। इस प्रकार से है ना, उड़ीसा वाले क्षेत्र में जो एक शासक है कौन, हरओहू, ठीक है, भंज शासक होता है, ठीक है, भंज शासक हरओहू होता है। इस भंज शासक को क्या कर देता है, मृत्यु लोक पहुंचाता है, मतलब उसको सीधा मार ही देता है, ऐसा टाइप का है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो भंज शासक हैं, है ना, भंज शासक हर ओहू, ठीक है, हर ओहू, उसको क्या कर देता है, मृत्यु लोक पहुंचा देता है। तो देखो रत्नदेव द्वितीय आक्रमण नहीं कर रहे हैं, रत्नदेव द्वितीय के ऊपर आक्रमण हो रहा है। रत्नदेव द्वितीय के ऊपर आक्रमण इसलिए हो रहा है क्योंकि इसके पिता ने बहुत सारे क्षेत्र में आक्रमण किया था। तो कौन कौन आक्रमण किए, एक तो गया कर्ण का आक्रमण हुआ, ठीक है, त्रिपुरी से गया कर्ण का आक्रमण हो गया, उड़ीसा वाले क्षेत्र से गंग वंश शासक चोड़गंग का आक्रमण हो गया, बंगाल वाले क्षेत्र से बंगाल के गोंड राजाओं का आक्रमण हो गया, और जो खिजिंग वाला क्षेत्र है, मतलब उड़ीसा में जो खिजिंग वाला क्षेत्र था वहाँ से भंज राजा हरवोहू का आक्रमण हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से रत्नदेव द्वितीय के ऊपर चारों साइड से इस प्रकार से आक्रमण हो रहा है, है ना। मतलब देखो, सॉरी, ये हर ओहू का आक्रमण जो हो उसको हर ओहू को क्या कर दिया, मृत्यु लोक पहुंचा दिया, ऐसा टाइप का है। मतलब हर ओहू को सीधा मार ही दिया, बाकी तीन लोगों को छोड़ दिए थे, बाकी एक को हर ओहू को क्या कर दिया उन्होंने, मृत्यु लोक पहुंचा दिया। चलो इस प्रकार से तो रत्नदेव द्वितीय के बारे में याद रखेंगे, ठीक है। चार इंपॉर्टेंट फैक्ट हम लोगों ने देखा, त्रिपुरी वाला, उड़ीसा वाला, बंगाल के गोंड राजाओं को पराजित, खिजिंग के जो राजा भंज राजा था उसको हर वहू को मृत्यु लोक पहुंचा दिया, ऐसा टाइप का। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर पृथ्वीदेव द्वितीय, ठीक है, पृथ्वीदेव द्वितीय के समय क्या हुआ है। तो पृथ्वीदेव द्वितीय के समय अनंतवर्मन चोड़गंग के पुत्र जटेश्वर का आक्रमण होता है। हम लोग यहाँ पर क्या देखें कि जो रत्नदेव द्वितीय हैं, रत्नदेव द्वितीय के समय भी यहाँ पर क्या हुआ था, जो अनंतवर्मन चोड़गंग ये आक्रमण किया था, लेकिन अनंतवर्मन चोड़गंग क्या हो गया था, विफल हो गया था, पराजित हो गया था, ठीक है। रत्नदेव द्वितीय क्या कर दिए थे, उसको पराजित कर दिए थे। तो अब इसी चीज़ का बदला लेने के लिए, ठीक है, इसका बदला लेने के लिए फिर से ये जो अनंतवर्मन चोड़गंग का जो पुत्र होता है जटेश्वर, ये आक्रमण कर देता है किसके ऊपर, पृथ्वीदेव द्वितीय के ऊपर, ठीक है। पृथ्वीदेव द्वितीय के ऊपर क्या कर देगा, आक्रमण करेगा कौन, जटेश्वर आक्रमण करेगा। तो ये जो जटेश्वर आक्रमण करता है इसको भी क्या कर देता है, पृथ्वीदेव द्वितीय पराजित कर देता है। मतलब देखो यहाँ पर पिता भी पिता भी थे, पिता ने भी क्या किया था, पिता ने क्या किया था, उड़ीसा के जो शासक गंग मतलब गंग वंश शासक था अनंतवर्मन चोड़गंग, इसको पराजित किया था। अब यहाँ पर जो इसका पुत्र जो जो आता है पृथ्वीदेव द्वितीय जो आता है, इन्होंने भी क्या किया, अनंतवर्मन चोड़गंग के जो पुत्र जटेश्वर होता है इसको पराजित कर दिया, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर जो रत्नदेव हैं वो इसको अनंतवर्मन चोड़गंग को, और रत्नदेव के पुत्र यहाँ पर पृथ्वीदेव द्वितीय, मतलब रत्नदेव द्वितीय के पुत्र पृथ्वीदेव द्वितीय, और ये अनंतवर्मन चोड़गंग के पुत्र कौन, जटेश्वर। तो यहाँ पर ये बाप और बाप थे, मतलब कि पिता पिता ये दोनों थे, और यहाँ पर ये क्या पुत्र पुत्र है ना। तो ऐसा टाइप की इनका लड़ाई चल रहा था। चलो अब इसके बाद देखो जाजलदेव, ठीक है, जाजलदेव द्वितीय आते हैं। तो जाजलदेव प्रथम तो बहुत पराक्रमी थे, ठीक है, बहुत पराक्रमी थे, लेकिन जाजलदेव द्वितीय को देखो, ठीक है, प्रथम तो बहुत पराक्रमी थे जाजलदेव प्रथम, और द्वितीय को देखो तो इन्होंने त्रिपुरी के शासक जयसिंह के आक्रमण को विफल किया, ठीक है। पराक्रमी ये भी थे लेकिन उतना पराक्रमी नहीं थे जितना जाजलदेव प्रथम थे। तो इन्होंने क्या किया, इनके समय में एक शासक थे त्रिपुरी, मतलब सॉरी त्रिपुरी के जो शासक थे जयसिंह। अब हम तो जानते हैं वैसे भी त्रिपुरी से हमेशा आक्रमण हो रहा है, त्रिपुरी से क्या हो रहा है, हमेशा आक्रमण होते जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जाजलदेव प्रथम ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया, स्वयं को सिक्का जारी कर दिया, सोने का सिक्का, इसीलिए त्रिपुरी वाले क्षेत्र से बार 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 आक्रमण हो रहा है। तो यहाँ पर जो त्रिपुरी से आक्रमण किया किसने, जयसिंह ने आक्रमण किया। इसके समय में जाजलदेव के प्रथम में, सॉरी जाजलदेव द्वितीय के समय में त्रिपुरी के शासक जयसिंह का जो आक्रमण होता है इसको विफल कर देता है, ठीक है। तो किसने विफल किया इसको, जाजलदेव द्वितीय ने विफल किया। किसके आक्रमण को, जयसिंह के आक्रमण को। और शिवरी नारायण के मध्य इनके बीच में युद्ध होता है, मतलब कि जो जयसिंह हैं और यहाँ पर जो जाजलदेव हैं, है ना, इनके मध्य युद्ध होगा, लेकिन जाजलदेव के सेनापति होते हैं अल्हड़देव, ठीक है, अल्हड़देव, ये वहां पर वीर गति को प्राप्त कर लेते हैं। मतलब कि देखो अब युद्ध किसके बीच में हो रहा है, मतलब कि जो सेनापति होते हैं वही मेन युद्ध में भाग लेते हैं। तो यहाँ पर जो जयसिंह है, जयसिंह और यहाँ पर अल्हड़देव का युद्ध होता है। इस बीच में यहाँ पर जो अल्हड़देव होता है वो उसको मृत्यु हो जाती है, ठीक है, अल्हड़देव क्या होते हैं, मृत्यु हो जाती है। लेकिन फिर भी यहाँ पर जो जयसिंह होता है वह पराजित होता है, क्योंकि यहाँ पर जाजलदेव के साथ और भी लोग हैं और भी उसके सेना वगैरह हैं। तो इसके सहायता से जाजलदेव हालांकि जी, मतलब जीत तो प्राप्त कर लेता है, जाजलदेव द्वितीय जीत तो प्राप्त कर लेगा, लेकिन यहाँ पर इसका जो सेनापति होता है, ठीक है, जाजलदेव का जो सेनापति होता है अल्हड़देव, इसको वीर गति को प्राप्त हो जाता है।
मतलब कि उसको मृत्यु हो जाती है, ऐसा टाइप का कुछ है। चलिए, तो इस प्रकार से हम लोगों ने इनका विजय अभियान को बहुत विस्तार से मैंने आपको समझाया, ठीक है, क्या क्या हुआ है, किसने किसने क्या क्या किया उसको, इसको आप लोग अच्छे से ध्यान से पढ़िएगा। और इसके बाद इसका जो क्वेश्चन है उसको लगाइएगा, इसके जो क्वेश्चन है उसको आप लोग नहीं लगाएंगे, नहीं प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये समझ में ही नहीं आएगा कि क्या क्या कैसे कैसे हुआ। हालांकि ये बहुत टफ टॉपिक है, बहुत कठिन है ना, ध्यान में रखेंगे, इतना आसान नहीं है। हालांकि पूरा कहानी के तौर पे आपको ऐसा ऐसा हुआ था बोलकर मैंने समझा दिया, लेकिन इसको आपको एक बार नहीं, दो बार नहीं, दस दस बार आपको इसे रिवाइज करेंगे तब याद होगा। और कुछ ना कुछ ट्रिक बनाओ, क्योंकि यहाँ पर देखो जितने भी जो शासक है वो शासक सबका सेम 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 आपको दिखाई दे रहा है, कंफ्यूज हो जाएंगे कि कैसे कैसे किसके इसमें क्या क्या हुआ था। चलिए, उसके बाद यहाँ पर कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको हम लोग अगले क्लास में देखेंगे, है ना, वन लाइनर टाइप का यहाँ पर जो भी है ये सबको देखने वाले हैं। बाकी यहाँ पर जो विजय अभियान था उसको मैंने आज आपको समझा दिया, इसको नहीं समझ में आया होगा तो एक बार फिर से शुरू से देखिएगा और शुरू से देख करके प्रॉपर तरीके से अपना खुद का नोट्स बनाओ, डायग्राम बना बना कर यहाँ पर ये शासक इन्होंने इसके ऊपर आक्रमण किया, यहाँ पर ये शासक इन्होंने इसके ऊपर आक्रमण किया, ऐसा बोल करके कुछ ना कुछ वहाँ पर ट्रिक वगैरह बना बना कर याद रखो, तब कहीं याद होगा। और उसके बाद फिर जो भी बुक में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं विजय अभियान से संबंधित यहाँ पर कलचुरी वंश का, उसको प्रैक्टिस करिएगा, तब कहीं जा करके पूरा हो पाएगा। चलिए, तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, धन्यवाद।